Hello everyone, this is Ankit Kumar and I welcome to you class first. Class first के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो जो भी हमारे नए व्यूवर्स हैं उनके लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि जिन्होंने भी नहीं देखा इससे पहले का क्लास वो जा कर के ज़रूर देखिएगा। सारे क्लास का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जा कर के देखिएगा, चेकआउट कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। और आज की जो क्लास होने वाली है यह चैप्टर फर्स्ट जो शीत युद्ध का दौर चल रहा है उसका लास्ट क्लास होने वाला है और यह क्वेश्चन आंसर का सेशन है। जैसा कि आप लोगों से प्रॉमिस किया गया है कि क्लास सिलसिलेवार ढंग से चलेगी, सिस्टमेटिक वे में चलेगी। पहले हम लोग थ्योरी की क्लास करने वाले हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर का सेशन करने वाले हैं, जिसमें से दो सेशन रहेगा, एक तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर का रहेगा, दूसरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर का सेशन रहने वाला है। तो पूरा सिस्टमेटिक वे में चलने वाला है। जो भी बच्चे हमारे नए व्यूवर्स हैं वो ज़रूर इस सेशन को देखिएगा और इस सेशन को देखने के बाद आप लोग लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो व्यूवर्स है उन तक ये पहुंच सके, और शेयर कर दीजिएगा। और ये जो क्लास यूट्यूब पे होती है हमारी हमारी क्लास जो यूट्यूब पे हो रही है, एक मिनट, जो हमारी क्लास हो रही है यूट्यूब पे ये सोमवार से शुक्रवार हो रही है, मंडे टू फ्राइडे, और आठ बजे शाम में, शाम को आठ बजे में ये डेली क्लास होती है। बहुत सारे बच्चे देखते हैं लेकिन बहुत सारे बच्चे कमेंट नहीं करते हैं, तो कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि मुझे भी लगे कि आप लोगों को कैसा लगा सेशन। और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, देखते तो बहुत सारे लोग हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो इसलिए सब्सक्राइब करिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और TELEGRAM का लिंक, TELEGRAM का जो लिंक है मैं इस सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा, आप जा कर के वहाँ पे जुड़ जाइए ताकि अगर आपको यूट्यूब से नोटिफिकेशन ना मिले तो आपको TELEGRAM से नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और जो आज सेशन होने वाला है यह शॉर्ट टाइप और लॉन्ग टाइप दो तरह के क्वेश्चन आंसर होते हैं, आप सभी को पता होगा। जो क्वेश्चन आंसर होते हैं वो दो तरह के होते हैं, जो क्वेश्चन होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक तो होता है शॉर्ट टाइप और दूसरा होता है लॉन्ग टाइप। लॉन्ग टाइप में भी दो तरह के होते हैं, एक तो दो नंबर वाले और एक होते हैं पाँच नंबर वाले, और शॉर्ट टाइप में सिर्फ एक नंबर वाले होते हैं। यानी कि शॉर्ट टाइप कहने का अर्थ हो जाएगा मेरा कि शॉर्ट टाइप कहने से अर्थ है कि यहाँ पे अगर मैं इसको करेक्ट करूँ तो ऑब्जेक्टिव।
ठीक है, objective ये एक नंबर वाले होंगे और लॉन्ग टाइप में दो हो जाएगा, एक तो शॉर्ट हो जाएगा और दूसरा लॉन्ग हो जाएगा। I hope आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी। तो ये जो सेशन है objective का ये हो चुका है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और इस सेशन में दोनों आ जाएगा, इसमें दोनों इंक्लूड हो जाएगा, दो नंबर वाले क्वेश्चन भी और पाँच नंबर वाले क्वेश्चन भी। काफ़ी अच्छे से मैंने एक्सप्लेन, अच्छे से मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बहुत जगहों पे नहीं है, आप जा करके जरूर एक बार चेकआउट करिएगा। तो चलिए बातें हो गई, अब हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है शीत युद्ध क्या है। पहला जो क्वेश्चन, शीत युद्ध है क्या, ठीक। तो द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद जाहिर सी बात है आप सभी को पता होगा, जो द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होगा इसके बाद जो दुनिया दो गुटों में बट गई, दो नए महाशक्तियों का उदय हुआ और ये महाशक्तियों का नाम आप सभी को पता होना चाहिए कौन कौन सी थी। पहली महाशक्ति जो थी संयुक्त राज्य अमेरिका और दूसरा था सोवियत संघ। इन दोनों महाशक्तियों की विचारधाराओं की लड़ाई थी, शक्ति प्रदर्शन था कि कौन बेस्ट है, कौन सबसे बड़ी ताकत है, किसके पास अच्छा सेना, अच्छी सेना है, किसके पास उन्नत हथियार है। और इस वजह से क्या हुआ, पूरी दुनिया में तनावपूर्ण स्थिति पैदा हुई। इसी को शीत युद्ध के नाम से जाना जाता है। इसी तनावपूर्ण स्थिति को शीत युद्ध कहा गया, जिसमें लग रहा था कि अब जो है युद्ध हो जाएगा, ऐसा लग रहा था कि अब जो है युद्ध की कंडीशन बन रही है, युद्ध हो जाएगा। तो I hope आपको क्लियर हो गई होगी कि शीत युद्ध एक्चुअल में है क्या, था क्या। आगे बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और ये जो सेशन रहने वाला है बहुत लंबा नहीं रहने वाला है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए एनसीईआरटी का जो SYLLABUS है उसने अपने चैप्टर, अपने SYLLABUS से इस चैप्टर को रिमूव कर दिया है और इस बात का जिक्र मैंने अपने SYLLABUS वाले वीडियो के डिस्कशन में किया है, जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो जाकर के एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा कि एक्चुअल में SYLLABUS है क्या और किस चैप्टर को हटाया गया है और कौन-कौन से चैप्टर बचे हुए हैं। ऐसा डिस्क्रिप ऐसा जो है डिस्कशन SYLLABUS का यूट्यूब पे शायद ही नहीं मिलेगा आपको, इसलिए एक बार जरूर जाकर चेकआउट कीजिएगा। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तनाव शैथिल्य से क्या समझते हैं। शैथिल्य का मतलब होता है एकदम शांत पर जाना। तो ये जो तनाव की जो स्थिति उत्पन्न हुई थी शीत युद्ध के दौरान में, ये स्थिति कब शांत हुई, तो आपको पता होना चाहिए 1960, 1960 का वो दशक था, 1960 का जो दशक था जिसमें तीन अहम समझौते हुए थे। तीन समझौते हुए थे, ये किसके किसके बीच हुए थे तीन समझौते? यूएसए और ussr के बीच। ये जो तीन अहम समझौते हुए थे, इस वजह से अस्त्र नियंत्रण, अस्त्र को नियंत्रित किया जा सका, यानी कि जो दोनों महाशक्तियां थी शीत युद्ध के दौरान, इन दोनों की तो विचारधारा की लड़ाई थी ही। जहां यूएसए, जहां यूएसए उदारवाद और पूंजीवाद का समर्थक था, वहीं पे ussr की बात करें तो यह साम्यवाद और समाजवाद को बेहतर बताता था। तो ये तो विचारधारा की लड़ाई थी। उसके बाद हथियारों की भी होड़ लगी थी इन दोनों महाशक्तियों के बीच कि कौन ज़्यादा सुपर पावर है, कौन ज़्यादा पावरफुल है। जब हथियारों की होड़ लगी तो किसी अप्रिय घटना के होने के डर से इन दोनों महाशक्तियों ने 1960 के दशक में तीन अहम समझौते किए थे। जब ये तीन अहम समझौते किए गए जिससे अस्त्र नियंत्रण हो सके, और जब समझौते के बाद हथियारों की जो होड़ थी इस पर ब्रेक लग गया, इसी दौर को तनाव शैथिल्य का दौर कहा जा सकता है कि ऐसा दौर, ऐसा समय जहाँ पे दोनों महाशक्तियों के बीच जो तनाव संघर्ष की स्थिति थी वह धीरे धीरे कम हुआ और यहीं से धीरे धीरे कम होना शुरू हो गया था। जो शीत युद्ध का जो उतना संघर्ष हो रहा था वो धीरे धीरे कम होना शुरू हुआ था। आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निरपेक्ष आंदोलन क्या है? तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है शीत युद्ध के दौरान, आप सभी को पता है गुटनिरपेक्ष आंदोलन को, आंदोलन के जो देश हैं इनको तीसरी दुनिया का भी देश कहा जाता है। जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन है इनके जो देश हैं इनको तीसरी दुनिया का देश कहा जाता था, तीसरी दुनिया कहा जाता था एक्चुअल में इनको। तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो शीत युद्ध के दौरान जो दुनिया सामान्यतः दो गुटों में बट गई थी, पहला गुट की अगुवाई सोवियत संघ कर रहा था और दूसरे गुट की अगुवाई संयुक्त राज्य अमेरिका कर रहा था। इस संदर्भ में जो भी नए नए देश आज़ाद हुए थे उसी समय उनको किसी भी गुट में नहीं जाना था। तो उस समय जो एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के जो नए नए देश आज़ाद हुए थे, यह अपने देशों के विकास के लिए कुछ अलग करना चाहते थे, किसी गुट में, किसी महाशक्तियों के खेमे में नहीं जाना चाहते थे। इस प्रकार के देशों ने क्या किया, जो गुटबंदी हो रही थी, जो गुटीय राजनीति हो रही थी कि मेरे साथ आ जाओ या मेरे साथ हो जाओ, इन गुटबंदी से अलग रखते हुए जो स्वतंत्र विदेश नीति अपनाई या स्वतंत्र घरेलू नीति अपनाई, इसी को गुटनिरपेक्ष आंदोलन के नाम से जाना जाता है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। इसी को गुटनिरपेक्ष आंदोलन के नाम से जाना जाता है। एग्जैक्ट जो वर्ड है लिखा हुआ है, मेरा काम समझाना है, ये मैं आपको समझा रहा हूँ यहाँ पे। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं बताने की कोशिश करूँगा या रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा आपको। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। और जो भी हमारे नए व्यूवर्स हैं वो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा हमारे चैनल को, ठीक। और चैनल को यानी कि इस सेशन को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, और रेकमेंड भी कर दीजिएगा जो भी आपके सहयोगी होंगे, साथी होंगे, तो आप रेकमेंड कर ताकि वो भी इस सेशन का लाभ ले सकते हैं। और आपको भी लाभ होने वाला है इस सेशन से, इस यूट्यूब चैनल से। यहाँ सिर्फ अभी पॉलिटी की क्लास चल रही है, लेकिन कुछ ही समय बाद हम लोग हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स सारी क्लास लेकर के आने वाले हैं। इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिल सके, और TELEGRAM ग्रुप में जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक।
TELEGRAM ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैं इस बॉक्स, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, ताकि आपको अगर यूट्यूब से नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा हो तो TELEGRAM से नोटिफिकेशन मिल जाए। तो यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अपना जो अगला क्वेश्चन है इसकी तरफ बढ़ते हैं। क्या गुटनिरपेक्षता एक नकारात्मक नीति है? यहाँ कहा जा रहा है कि क्या गुटनिरपेक्षता जो है एक नकारात्मक नीति है या फिर एक सकारात्मक नीति है। लेकिन यहाँ क्वेश्चन नहीं है कि क्या गुटनिरपेक्षता एक नकारात्मक नीति है। तो नेहरू जी ने भी कहा था इस बात को कि गुटनिरपेक्षता एक नकारात्मक नीति नहीं है, ना ही यह निष्क्रियता की नीति है, बल्कि गुटनिरपेक्षता एक सकारात्मकता की नीति है और एक सक्रियता की नीति है। गुटनिरपेक्षता के नकारात्मक नीति न होने के कई कारण हैं, या ऐसा इसको लिख सकते हैं दूसरे शब्दों में। दूसरे शब्दों में कैसे लिखेंगे कि गुटनिरपेक्षता, एक मिनट, गुटनिरपेक्षता, गुटनिरपेक्षता के सकारात्मक नीति, सकारात्मक नीति, सकारात्मक होने के गुटनिरपेक्षता नीति के, गुटनिरपेक्षता की नीति के सकारात्मक होने के कई कारण हैं, कई कारण हैं। यहां से ऐसे दे करके आप लिख सकते हैं कारण को जो आप गिनवा सकते हैं। तो दिख रहा होगा आपको, ऐसे लिखना है। अगर ऐसा ये लाइन अगर आप ना लिखना चाहे कि गुटनिरपेक्षता की नीति के नकारात्मक ना होने के कई कारण हैं, अगर आप ये लाइन ना लिखना चाहे तो उसके बदले में आप ऐसा लिख सकते हैं कि गुटनिरपेक्षता की नीति के सकारात्मक होने के कई कारण हैं, और इन कारणों को आप ये नंबरिंग करके लिख सकते हैं। ठीक, मैं आपसे बार-बार शेयर करने के लिए इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे, पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे, इसमें क्या होता है, जो आपको बोर्ड का एग्जाम देना है, बोर्ड एग्जाम देना होगा, जो भी हिंदी माध्यम के बच्चे हैं, हिंदी माध्यम के जो भी बच्चे हैं उनको बोर्ड एग्जाम देना है। और बोर्ड एग्जाम सबसे अच्छी, अ, सबसे अच्छा इसलिए है क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन नहीं होता, यहाँ पे सीट फिक्स नहीं है। यहाँ पे आप चाहे टॉप कर सकते हैं, आप जितना पढ़ेंगे उतना आपको मार्क्स आएगा और आप नहीं पढ़ेंगे आप फेल कर जाएंगे। इसलिए ऐसा नहीं है कि अगर आप किसी बच्चे को, अ, सजेस्ट कर देंगे तो इससे आपका सीट खत्म हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता यहाँ पे। इसलिए मैं कहता हूँ कि बार-बार इसको शेयर कर दीजिएगा। ठीक, तो आते हैं अपने सेशन पे, जो गुटनिरपेक्षता नीति के नकारात्मक ना होने के कई कारण है या गुटनिरपेक्षता की नीति के सकारात्मक होने के कई कारण है। तो पहला जो कारण है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन के देशों ने, जो उस समय गुटनिरपेक्ष आंदोलन के देश थे, शीत युद्ध के दौरान की बात है, तो शीत युद्ध का प्रसार बढ़ रहा था, शीत युद्ध जो फैल रहा था दुनिया के अलग अलग कोने में, जैसे कि सबसे पहला बंटवारा तो यूरोप में हुआ, उसके बाद यूरोप में सैन्य गठबंधन बना, फिर धीरे धीरे या एशिया में भी आया, एशिया में भी दो सैन्य गठबंधन बनते हैं। जो, जो, जो तो जो ये प्रसार हो रहा था, जो इसका फैलाव हो रहा था, जो इसके दायरे बढ़ रहे थे, इसको रोकने का काफ़ी प्रयास किया गया इन देशों के द्वारा। उसके बाद जो दोनों महाशक्तियों के बीच जो प्रतिद्वंदता बढ़ रही थी, इसको कम करने का प्रयास किया गया जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन के देश थे इनके द्वारा। अगर एग्जाम्पल की बात करें तो कोरिया में जो संकट उत्पन्न हुआ था उसमें नेहरू जी ने काफ़ी बड़ी भूमिका निभाई थी। उस उन्होंने कोरिया संकट को कम करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी और इस बात का जिक्र भी आता है। और इसका इस बात का जिक्र मैंने अपने सेशन में भी किया है और जो इससे पहले जस्ट जो क्लास हुई है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर का मैंने उसमें भी किया है। दो रीजन हो गए। और तीसरे थे, जितने भी देश उस समय नए नए आज़ाद हो रहे थे, वो नए देशों को जो भी महाशक्तियां थी वो चाह रही थी कि मेरे खेमे में आ जाए या फिर मेरे खेमे में आ जाए, यानी दोनों चाहते थी अपने अपने खेमे में लेना। लेकिन जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन के देश थे उन्होंने महाशक्तियों के इस प्रयास का भी भरपूर विरोध किया। गुटनिरपेक्ष आंदोलन को दे, के देशों ने कहा कि जो जो नए देश आज़ाद हो रहे हैं अगर ये गुटों में चले जाएंगे तो फिर इनकी क्या नीति रह जाएगी, ये तो आपके हिसाब से नीति बनाएंगे ना, इसलिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के देशों ने इसका काफ़ी विरोध किया था। आई होप ये बातें आपको क्लियर हो गई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उस पर। क्वेश्चन क्या है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन अब अप्रासंगिक हो गया है, अपने विचार प्रस्तुत करें। ये जो क्वेश्चन है है यहाँ पे, ये बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, ये हमेशा ध्यान रखिएगा, ये सारे क्वेश्चन वीवीआई हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है कि पूछे भी गए हैं या जिनके पूछे जाने की संभावना है, क्योंकि चैप्टर को हटा दिया गया है एनसीईआरटी के SYLLABUS से, इसलिए जो भी स्टेट बोर्ड के बच्चे हैं वो जब पढ़ेंगे तो उनको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर ही चाहिए, सारे क्वेश्चन आंसर नहीं चाहिए, इसलिए कुछ ही क्वेश्चन है लेकिन सारे के सारे क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान रखिएगा इसको हमेशा नोट्स बनाइए या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लेकिन जरूर पढ़िए, ठीक है। तो बढ़ते अपने जो क्वेश्चन है उसके तरफ कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन अब अप्रासंगिक हो गया है, यानी कि अब इसका महत्व नहीं रह गया, इसका कहने का मतलब यही है। इसके लिए अपने विचार प्रस्तुत कीजिए। क्या आपको ऐसा लगता है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन का अब कोई महत्व नहीं है, या अगर महत्व है तो अपने पक्ष या विपक्ष में तर्क प्रस्तुत कीजिए, कहना यही चाह रहा हूँ। गुटनिरपेक्ष नीति कब आई थी? अगर मैं बात करूं प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन जो हुआ था 1961 में, तो उसके हिसाब से बात करें तो लगभग छः दशक से अधिक का समय हो चुका है। लेकिन इसकी जो अवधारणा है यह कैसी है, प्रगतिशीलता और समतावादी की, यानी कि और इसका डेफिनेशन जो समतावादी है, सम, आ, यानी कि समान जो कहता है कि कुछ भी ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए, सभी देशों को बराबर महत्व देना, देना चाहिए और प्रगतिशीलता का मतलब धीरे धीरे विकास करते रहना चाहिए। इस वजह से, इसकी अवधारणा की वजह से यह नीति आज भी प्रासंगिक है। वर्तमान परिदृश्य परिदृश्य में बात करें या वर्तमान परिप्रेक्ष्य में बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो अमेरिका है या संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन दोनों बड़ी शक्तियों के रूप में उभर रहे हैं, ठीक। और ये दोनों अपने अपने हितों के लिए जो विश्व के अन्य देश हैं, जो कमजोर देश हैं, जो छोटे देश हैं, इनको अपने अपने पक्ष में करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने अपने पक्ष में करने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसे में गुटनिरपेक्ष आंदोलन की क्या भूमिका हो सकती है कि गुटनिरपेक्ष नीति से क्या किया जा सकता है कि इनकी जो वर्चस्ववादी सिद्धांत है, इनका जो वर्चस्ववादी की भावना है, इसको रोका जा सकता है। यानी कि जो छोटे देश है जिनको अमेरिका और चीन अपने खेमे में लेना चाहता है, अपनी तरफ करना चाहता है, उनको गुटनिरपेक्ष आंदोलन के देश गुटनिरपेक्ष आंदोलन में शामिल कर सकते हैं और उनको कह सकते हैं कि आप अपनी स्वतंत्र विदेश नीति अपनाइए, आपको किसी की सुनने की जरूरत नहीं है। तो ये दो बात हो गई। ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ठीक, ये जो है पाँच नंबर का क्वेश्चन है, इसलिए लिखना पड़ेगा इसमें। उसके बाद गुटनिरपेक्षता की नीति स्वतंत्र एवं निष्पक्ष विदेश नीति का समर्थन करती है। जाहिर सी बात है कि जो भी देश हैं वो किसी भी कंट्री को ध्यान में रख के बल्कि नहीं बनाते अपनी विदेश नीति, बल्कि अपने देश की जो ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए विदेश नीति बनाते हैं। तो वही गुटनिरपेक्षता की नीति यहाँ कही जा रही है कि स्वतंत्र एवं निष्पक्ष विदेश नीति का समर्थन करती है। पूरे विश्व में यह स्वतंत्रता की भावना बनाए रखने का, का बात करती है कि पूरे विश्व में जो है सभी देश स्वतंत्र रहे, किसी के प्रभाव में या किसी के अभाव में अपना काम या अपना नीति ना बनाए। उसके बाद गुटनिरपेक्ष आंदोलन के माध्यम से निशस्त्रीकरण का प्रयास किया जा रहा है। अभी भी गुटनिरपेक्ष आंदोलन के जो देश हैं वो कह रहे हैं कि दुनिया परमाणु निशस्त्रीकरण करे, जिससे क्या होगा कि गुटनिरपेक्ष देशों को सुरक्षा प्रदान होगी। रीजन क्या है कि जो दुनिया के नौ देश हैं इनके पास परमाणु हथियार है और एनपीटी बाकी जो पी फाइव कंट्री के अलावे बाकी जो चार कंट्री यानी कि पाँच और चार मिला के नौ हो गए, इनके अलावे किसी के पास परमाणु हथियार नहीं है और जिसके पास नहीं है उन सबसे NPT non proliferation treaty sign करवाया गया है कि भविष्य में वह किसी भी प्रकार से परमाणु अस्त्र का निर्माण नहीं कर सकते और इसी बात का विरोध गुटनिरपेक्ष आंदोलन के देश करते हैं और नेहरू जी ने भी इसका विरोध किया था। अधिकांश गुटनिरपेक्ष देश जो है या तो विकासशील हैं, जाहिर सी बात है कमजोर हैं तो विकासशील होंगे या विकसित होंगे, अविकसित होगा, यहाँ पे अविकसित होगा, या तो विकासशील है और या अविकसित है। और जैसे ये अविकासशील है या अविकसित है तो जाहिर सी बात है इनकी समस्याएं होगी।
तो यह संगठन एक मंच के रूप में काम कर सकता है जिससे आर्थिक सहयोग को प्रोत्साहित किया जा सके। ये हो गया हमारी। उसके बाद इस सब रीजन को देखते हुए, इस सब कारणों की वजह से हम कह सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय शांति, सुरक्षा और समृद्धि के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन आज भी प्रासंगिक है और भविष्य में भी इसकी प्रासंगिकता बनी रहेगी। शांति के मामले में बात करें तो परमाणु निशस्त्रीकरण हो जाएगा, सुरक्षा के मामले में बात करें तो परमाणु निशस्त्रीकरण होगा तो सुरक्षा सुरक्षा की चिंता होनी नहीं चाहिए किसी देशों को। समृद्धि की बात करें तो सारे देश एक साथ आएंगे, आर्थिक सहयोग करेंगे तो समृद्धि आएगी। शांति के परिप्रेक्ष्य में एक और बात करें तो जहां चीन और अमेरिका अपने अपने पक्ष में करना चाहते हैं, वहीं गुटनिरपेक्ष आंदोलन के देश इसका विरोध करते हैं। तो ये सारी बातें हैं, आपको ध्यान में रखना है। कुछ नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा ध्यान रखिएगा, एक दो बार पढ़ लीजिएगा, आपको याद रह जाएगा, तो याद रह जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे। इस सेशन को यहीं तक रहने देते हैं, ठीक। और जो भी हमारे नए व्यूवर्स है, बार बार कहता हूँ कि मैं लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए पढ़िए और क्लास देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।